Hi guys and welcome back to our YouTube channel. केम छो बधा मजामा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे एक और नए चार्ट फॉर द वीक वाले वीडियो में। तो आज के वीडियो में हमारे पास है टोटल दो चार्ट फॉर द वीक वाले स्टॉक्स एंड बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं मेरे को इस वीक। एंड अभी खुशखबरी की बात है कि निफ्टी ऑल टाइम हाई जाके आ चुका है, जो है ऑलमोस्ट 23,000 के पास। तो चलिए आज देखते हैं कहाँ पे निफ्टी के सपोर्ट बैठ रहे हैं एंड अभी जो है करंटली मार्केट का आउटलुक कैसा लग रहा है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। एंड हाँ, आप सभी लोगों का धन्यवाद, हम लोग ऑलमोस्ट हो जाएंगे दस हज़ार की यूट्यूब फैमिली। तो थैंक यू सो मच, आप लोग ने इतना सारा सपोर्ट दिखाया। तो फर्स्ट हम लोग बात करेंगे निफ्टी की एंड देन हम लोग बात करेंगे आज के दोनों चार्ट के ऊपर। तो फर्स्ट आप लोग देख रहे हो ये है निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम। अभी लास्ट वीक समवेयर अबाउट हम लोग ने वेनसडे वाले वीडियो में डिस्कस किया था कि यहाँ से निफ्टी ऑलमोस्ट यहाँ पे ब्रेकआउट के पास खड़ा हुआ है, तो ब्रेकआउट आ सकता है एंड ब्रेकआउट आएगा तो बड़ा मूव हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड हाँ दोस्तों, अगर आप लोग हम लोग को Twitter पे एंड Instagram पे फॉलो नहीं करते हो तो वहाँ पे भी आप लोग फॉलो कर दीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे मैं पहले ही अपडेट कर देता हूँ, कुछ भी होने वाला होता है निफ्टी में एनालिसिस तो वहाँ पे मैं शेयर कर देता हूँ। एंड इस वीक हम लोग ने फ्राइडे थर्सडे के दिन पे ही शेयर कर दिया था कि यहाँ से निफ्टी ब्रेकआउट हो सकता है, तो आप लोग प्लीज़ फॉलो कर दीजिएगा एंड लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ऑलमोस्ट आप लोग देखोगे तो थर्सडे के दिन पे बहुत ही बड़ा मैसिव मारबूजो कैंडल मिला था हमको देखने एंड ऑलमोस्ट बोलोगे तो 370 पॉइंट की रैली आई थी। अभी जैसा कि हम लोग की थियरी होती है, कोई भी रेजिस्टेंस होता है वो पार होता है तो क्या होता है, वो बन जाता है अपना सपोर्ट। तो निफ्टी में भी सेम है, ब्रेकआउट लेवल था 22,775 का, वो अभी एज अ सपोर्ट रिएक्ट करेगा। पहले हमारा जो था वो रेजिस्टेंस जोन था, अभी पार हो चुका है तो अभी हो जाएगा अपना सपोर्ट जोन। तो ये एक आप लोग ध्यान में दीजिएगा कि अभी जो निफ्टी का करंटली सपोर्ट बन रहा है वो है 22,775 का। तो ये था अपना निफ्टी का आज का एनालिसिस। तो चलिए आज के जानते हैं कौन से कौन से अपने चार्ट फॉर द वीक वाले स्टॉक्स है। तो आज का हमारा जो first chart for the week है वो है अपना डिफेंस वाला स्टॉक। यस, डिफेंस वाला, अगर आप लोग को याद हो कि 2021 में आईपीओ आया था, इस आईपीओ का नाम था Paras defence and space and technology. आप लोग को छोटा नाम याद होगा जो था पारस डिफेंस। तो ये स्टॉक अभी फिलहाल ब्रेकआउट कर रहा है एंड ब्रेकआउट हुआ नहीं है, बिफोर ब्रेकआउट है। तो चलिए जानते हैं इसका एनालिसिस। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग देख रहे हो ये है Paras defence and space and technology का वीकली टाइम फ्रेम। अभी मैं बात करूं तो ये स्टॉक आया था अपना समवेयर अबाउट 27 सितंबर 2021 में एंड ऑलमोस्ट लिस्टिंग हुई थी 460 रुपीज़ के पास। 460 से आप लोग देखोगे तो ऑलमोस्ट ये स्टॉक गया था बारह सौ साठ रुपये के पास एंड 170 परसेंट का अपने को रिटर्न दिया था। एंड फिर ये स्टॉक में बहुत ही बड़ी गिरावट आई बारह सौ पचास से लेके ऑलमोस्ट ये स्टॉक हो गया था 450। तो आईपीओ के लेवल के पास ही ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था। आप लोग आप लोग देखोगे तो ये स्टॉक कंटिन्यूसली गिर रहा था। अभी स्टॉक में इंटरेस्टिंग बात किया थी कि यहाँ पे छोटा सा एक राउंडिंग बॉटम बनाया, ऊपर आया अपने रेजिस्टेंस के पास, वापिस से गिर गया, वापिस से अपने रेजिस्टेंस के पास आया, गिर गया, या वापिस से एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेकआउट करने की कोशिश की बट गिर गया। तो आप लोग ऑलमोस्ट देखोगे वन टू एंड ये थर्ड टाइम यहाँ पे अटेम्प्ट हो चुका था बट ब्रेकआउट नहीं हुआ था। अभी स्टॉक का ये है फोर्थ टाइम, जितनी बार आपका सपोर्ट या तो रेजिस्टेंस टेस्ट होता है उतनी बार वीक हो जाता है। अभी ये चार बार हो चुका है टेस्ट, तो शायद से यहाँ पे ब्रेकआउट अपना आ सकता है। एंड ऑलमोस्ट आप लोग देखोगे तो ब्रेकआउट कौन सी डेट से आ रहे हैं, ये स्टॉक आप लोग देखोगे तो नवंबर में इसने हाई मारा था एट एट एटी का, फिर नीचे गिरा, ऑलमोस्ट सितंबर वन ईयर के बाद आया ये स्टॉक अपने ब्रेकआउट लेवल के पास। फिर आप लोग देखोगे तो वन ईयर के बाद वापस से रेजिस्टेंस को अपना टेस्ट किया एंड वापस से हम लोग बोलेंगे फेब्रुआरी जनवरी के आसपास हम लोग को यहाँ पे रेजिस्टेंस टच हुआ था। अभी हायर प्रोबेबिलिटी है ये स्टॉक ब्रेकआउट दे सकता है। अगर मैं ब्रेकआउट लेवल की मैं बात करूँ 881 से लेके 820 का इसको एक ब्रेकआउट रेजिस्टेंस जोन हम लोग बोल सकते हैं। अगर इस ब्रेकआउट रेजिस्टेंस जोन को पार करता है ये स्टॉक तो एक अच्छा मूव हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी स्टॉक में हम लोग बात करें करंटली ये स्टॉक का हाई क्रॉस ओवर होता है तभी हम लोग की अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। इस वीक का हाई बोलेंगे तो 887 है, 890 के पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। एंड इस वीकली कैंडल का लो अगर यहाँ पे टूट जाता है जो है 760 का, तो ये स्टॉक हमारे लिए हो जाएगा वीक। तो ये आप लोग बात ध्यान में रखना। एंड अगर टारगेट की मैं बात करूँ तो ऑलमोस्ट आप लोग थर्टी फोर फोर्टी परसेंट वेट कर सकते हो, या तो इसका ऑल टाइम हाई भी आप लोग देख सकते हो। तो ये था हमारा first chart for the week. And आप लोग को कैसे लग रहे हैं हमारे वीडियो वो भी आप लोग कमेंट भी कर दीजिएगा। तो चलिए जानते हैं अपना second chart for the week कौन सा है। तो हमारा जो second chart for the week है वो एक pharmaceutical company and somewhere about हम लोग ने 2023 जुलाई मंथ में इसका रिवर्सल ब्रेकआउट पकड़ा था एंड हमारे चार्ट फॉर द वीक में हम लोग ने दिखाया था। अभी भी वापस से और एक लेवल का ब्रेकआउट हो रहा है, तो चलिए आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो इस स्टॉक का नाम है ग्लेनमार्क फार्मा। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो ये है ग्लेनमार्क फार्मा का monthly time frame. First of all हम लोग ने ये स्टॉक को कब डिस्कस किया था, जब भी ये जुलाई मंथ में ब्रेकआउट कर रहा था तभी हम लोग ने डिस्कस किया था एंड वापस से रिटेस्ट करने आया था तभी भी हम लोग ने डिस्कस किया था नवंबर मंथ वाले में। तो ये स्टॉक का पहला ब्रेकआउट था 759 के लेवल। अभी जो सेकंड ब्रेकआउट हो रहा है वो है वन थाउजेंड रुपीज़ के पास। अभी ब्रेकआउट लेवल की मैं बात करूँ तो 994 से लेके का एक ब्रेकआउट लेवल था जो अभी एज अ सपोर्ट एक्ट कर रहा है। अभी हम लोग बात करें लास्ट मंथ हम लोग बात करें तो 10 परसेंट की ब्रेकआउट कैंडल मिली थी अपने को एंड अच्छी खासी कैंडल के साथ ब्रेकआउट हुआ था। अभी हम लोग चले जाते हैं एक टाइम फ्रेम नीचे जो है वीकली टाइम फ्रेम एंड हम हमको अच्छे से समझ आएगा इस स्टॉक में। ब्रेकआउट हुआ था somewhere about April month, first April को ब्रेकआउट हुआ था एंड अच्छी मारबूजो कैंडल के साथ दिखने को मिला था एंड कैंडल आप लोग देखोगे तो बहुत ही बढ़िया बनी थी। अभी तीन वीक से लगातार आप लोग को पुल बैक्स नज़र आ रहे हैं एंड इस वीक हम लोग बोलेंगे तो अच्छा पुल बैक आ रहा है नज़र। अगर ये स्टॉक अपना जो हाई है one thousand five one thousand fifty four का क्रॉस ओवर करता है तभी एक अपनी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। एंड ये स्टॉक अगर 950 के नीचे चला जाता है तो ये स्टॉक हमारे लिए हो जाएगा वीक। इस स्टॉक में हम लोग फर्स्ट टारगेट की मैं बात करूं तो फर्स्ट टारगेट जो बन रहा है अपना 1263 का अपना जो फर्स्ट टारगेट है एंड उसके बाद जो ब्रेकआउट होगा वो होगा मल्टी ईयर ब्रेकआउट। तो आप लोग की रडार में ये स्टॉक होना चाहिए। तो ये थे हमारे आज के दोनों चार्ट फॉर द वीक वाले स्टॉक। अगर आप लोग के पास भी कोई ब्रेकआउट स्टॉक है तो आप लोग ज़रूर से नीचे कमेंट में लिखिए एंड बताइए मेरे को कि आप लोग कौन से कौन से स्टॉक को ट्रैक कर रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ पे लास्ट तक वीडियो देख रहे हो तो आपके लिए एक स्टॉक है जिसका नाम है जिसका नाम है अमर राजा, तो आप लोग उसको ट्रैक कर सकते हो एंड वो बहुत ही अच्छा चार्ट पैटर्न बना रहा है। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। एंड फिर से एक बार धन्यवाद आप सभी लोगों का कि हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर रहे हो।